Hi guys, welcome to my channel easy knitting classes. तो देखिए गाइस, एक वीडियो लेकर आई हूँ। मुझे काफ़ी लोग क्वेश्चन करते हैं, कमेंट करते हैं कि दो साल के बच्चे के स्वेटर में हम बगल की कटिंग कैसे करें और राउंड नेक कैसे कट करें, ठीक है। तो वही वीडियो लेकर आई हूँ मैं यहाँ पे। तो देखिए, सबसे पहले यहाँ पे एक ये रेडीमेड स्वेटर है मेरा, एक से दो साल का साइज़ है। तो मैं इसी पे आपको बताऊंगी बिल्कुल परफेक्ट तरीके से। देखिए, इसका जो लेंथ और ये सारा कुछ जो है वो मैंने बताया हुआ है मेरे चैनल पे ऑलरेडी पहले से। तो आज मैं आपको बस ये कटिंग बताऊंगी किस तरह से करते हैं। तो सबसे पहले आप मान लेंगे कि आपने बॉर्डर पे यहाँ पे हम इस तरह से ये स्वेटर एक ड्रॉ कर लेंगे यहाँ पे, ठीक है। तो इसका आपने यहाँ पे ये बॉर्डर बना लिया। आपने बॉर्डर पे दो साल के बच्चे के लिए मान लीजिए सिक्सटी फाइव स्टिचेस डाल लिए, समझ रहे हैं आप, पैंसठ फंदे या सत्तर फंदे मान लीजिए, सत्तर फंदे आपने यहाँ डाल लिए दो साल के बच्चे के लिए, एक से दो साल के लिए। इसके बाद आप इस स्वेटर को इस तरह से बनाएंगे ऊपर, ठीक है। फिर यहाँ से Armhole कट करेंगे इस तरह से, इस तरह से। फिर ये शोल्डर जाएगा, उसके बाद ये राउंड नेक आ जाएगा, ठीक है। स्वेटर का शेप ऐसा हो गया। तो देखिए सत्तर फंदे आपने डाल लिए, सत्तर फंदे डाल के यहाँ से लेके यहाँ तक आपने लंबाई बनाई है। तो लेंथ आपको कितनी बनानी है ये देख लेंगे इंची टेप में, मैं आपको बताऊंगी इंची टेप से। लेंथ देखिए आपको सात इंच है यहाँ पे, ठीक है। तो ये आपको इतनी ही बनानी है, सात इंच, सात से साढ़े सात कर सकते हैं। तो वो आप अपने बच्चे के अकॉर्डिंग देख लीजिएगा, सात, साढ़े सात या आठ, ठीक है। मेरे हिसाब से मैं यहाँ सात इंच लिख देती हूँ। ये लेंथ बनानी है आपको पूरी यहाँ तक। उसके बाद यहाँ पे Armhole कटिंग करेंगे। तो Armhole कटिंग किस तरह से करेंगे, देखिए ये है Armhole कटिंग। तो सबसे पहले यहाँ पे Armhole कटिंग की हम तीन दो एक में करते हैं छोटे बच्चे की, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करेंगे कि यहाँ पे इस ये जो एरिया है वो मैं यहाँ पे बताऊंगी आपको, ठीक है। अब देखिए यहाँ से Armhole कटिंग किया आपने, तो यहाँ पे एक दो तीन, तीन फंदे घटा दिए। मैं जरा इसको और नजदीक लेके आती हूँ, आपको थोड़ा सा और अच्छे से समझ में आएगा। ये देखिए ये, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे मान लीजिए ये स्वेटर आपका इस तरह से आया, ठीक है। अब ये Armhole कट कर रहे हैं आप यहाँ से, तो वन टू थ्री, तीन फंदे आपने यहाँ घटा दिए। फिर फिर जब यहाँ से यहाँ तक सीधा बनाते हुए आए यहाँ तक, तो यहाँ तक ये पूरा बनाएंगे। जब हम उल्टी साइड आएंगे तो एक दो तीन, तीन फंदे हम फिर से घटाएंगे। फिर फिर हम यहाँ से तीन फंदे घटाने के बाद उल्टा बनाते हुए जब यहाँ आएंगे तो पूरी सिलाई बना देंगे। फिर जब पलट के आएंगे सीधी साइड तो दो फंदे वन टू फिर घटाएंगे। फिर हम इस साइड आ जाएंगे, फिर वन टू ये घटाएंगे, इस साइड आ जाएंगे, फिर एक फंदा इधर, इधर आके फिर एक फंदा घटाएंगे। तो यहाँ पे हमने तीन दो एक की कटिंग कर दी Armhole की, ठीक है। कटिंग करने के बाद अब हम यहाँ तक शोल्डर तक, ये देखिए शोल्डर है, यहाँ Armhole की हमने कटिंग की, यहाँ शोल्डर तक, यहाँ से इसकी हम जो लंबाई बनाएंगे ये वाली लेंथ करीबन, अ, छः इंच बनाएंगे, छः इंच। अब गला कैसे घटाते हैं, जब हम तीन इंच बना लेते हैं Armhole कटिंग करते ही तीन, तीन इंच मतलब जस्ट छः इंच अगर हमको ये बनाना है तो आधे पे हम गला घटाएंगे यहाँ बीच में। तो हमने यह तीन इंच जैसे ही बना लिया। अच्छा, ये छोटे बच्चे के में करते हैं कि आधे पे हम घटाते हैं। अगर हम बड़े लोगों का एडल्ट साइज का जब हम बनाते हैं ना तो उनका हम, अ, आधा एक इंच पहले ही करते हैं। उसका मैं वीडियो अलग से लेकर आऊँगी। अगर आप वो वीडियो चाहते हैं तो मुझे कमेंट करें ज़्यादा से ज़्यादा। तो मिनिमम कम से कम फिफ्टी कमेंट अगर मुझे आएंगे तो ही मैं इसका वीडियो बनाऊंगी, क्योंकि वीडियो बनाने में प्रॉब्लम होती है, आप लोग कमेंट करते नहीं हैं बिल्कुल भी। तो तीन इंच पे हमने यहाँ राउंड नेक कट कर दिया। ये देखिए तीन इंच बनाने के बाद यहाँ से तीन इंच बनाया। अब हम राउंड नेक कट करेंगे, ठीक है। अब देखो राउंड नेक कैसे कट करेंगे। मान लो कि सत्तर फंदे मेरे पास थे, तीन दो एक, छह फंदे हो गई है हमारे पास। तो छह हमने इस साइड घटाई, छह इस साइड, यानी कि बारह फंदे हम इसमें से निकाल देंगे, समझ रहे हैं। तो हमारे पास कितने बचे, फिफ्टी एट। देखो ना, सत्तर में से मान लो दस गए तो साठ, और साठ में से दो गए, फिफ्टी एट। अब हमारे पास यहाँ फिफ्टी एट स्टिचेस आ गए, तो फिफ्टी एट पे हमने फंदों पे हमने ये तीन इंच तक बना लिया। अब वो बात आई यहाँ नेक की, यहाँ से हम कट करेंगे। तो नेक कट करने के लिए हमें पहले ये देखना होगा कि हमें उतने फंदे पहले छोड़ने होंगे जो हम शोल्डर पे रखने वाले हैं, ठीक है, कंधे पे। तो मान लो दो साल के बच्चे के लिए मैंने रख दिए करीबन बारह बारह फंदे, चौदह चौदह फंदे मान लो मैंने यहाँ पे दो साल के बच्चे के लिए चौदह फंदे ये रख दिए। चौदह और चौदह होते अट्ठाईस, तो अट्ठाईस इसी में से मैं अट्ठाईस फंदे पहले निकाल दूंगी, ठीक है, बचे यहाँ तीस फंदे। अब तीस फंदे पे हमें नेक कटिंग करनी है, ठीक है। तो मैं क्या करती हूँ जनरली या तो दस फंदे स्टार्टिंग में ही घटा देती हूँ, या आधे सॉरी दस फंदे के तीस के आधे पंद्रह फंदे यहाँ पे एक साथ घटा देती हूँ। नहीं तो मैं क्या करती हूँ कि ऐसा होता है, देखिए कुछ लोग क्या करते हैं कि यहाँ पे कम फंदे घटाते हैं, फिर ऐसे करके ज़्यादा घटाते चले जाते हैं, है ना। तो उससे क्या नेक थोड़ा सा अच्छा ब्रॉड वाला नहीं आता। अगर आपको ये ब्रॉड वाला अच्छा सा नेक चाहिए ना, एकदम अच्छा सा, तो उसके लिए आधे फंदे घटाने होंगे यहाँ पे। तो मान लो पंद्रह फंदे आपने यहाँ पे घटा दिए पहले, बचे पंद्रह फंदे। अच्छा करना क्या है, पंद्रह से सोलह, सोलह फंदे घटा लो यहाँ पे, क्योंकि फिर हमारे पास चौदह फंदे बच जाएंगे, है ना, क्योंकि इवन नंबर में बराबर करने हैं हमें यहाँ पे। तो सोलह फंदे हमने यहाँ एक फंदा ज्यादा ही घटा लेंगे, कम नहीं। सोलह फंदे हमने यहाँ एक साथ घटा दिए, यहाँ से बुनते हुए आए, सोलह फंदे एक साथ घटाए, फिर हम इस शोल्डर पे आए। तो अब क्या करेंगे, हमारे पास बचे चौदह फंदे।
चौदह फंदों को हम सात सात फंदों में डिवाइड कर देंगे, सात इधर सात इधर। तो जब हमने यहाँ पे, अब मैं इसका नेक का डायग्राम यहाँ बनाऊंगी, ठीक है। तो जब हमने सोलह फंदे यहाँ एक साथ घटा दिए, देखो ये घटा रही हूं मैं, ठीक है, मान लो ये मैंने घटा दिए एक साथ। अब सात फंदे मेरे पास यहाँ घटाने यहाँ, तो हम यहाँ से इस तरह से इधर बुनेंगे सीधा। फिर जब हम इधर आएंगे, अब हमें ये शोल्डर अलग अलग बुनने हैं, ठीक है, ये इस तरह से। तो हर सीधी तरफ से जब हम जाएंगे यहाँ पे एक फंदा घटाएंगे, ठीक है, फिर उल्टी साइड से नॉर्मल सिलाई बनाएंगे, फिर एक घटाएंगे, फिर उल्टी साइड से बनाएंगे, फिर एक घटाएंगे, फिर उल्टी साइड से बनाएंगे, फिर एक घटाएंगे। तो सात फंदे जब हम हमारे घट जाएंगे, और ये जो सात फंदे हमें घटाने हैं, ध्यान रखिएगा तीन इंच तो हम बना चुके हैं, तीन इंच के अंदर ही हमें घटाने हैं। तो अगर तीन इंच के अंदर ये फंदे सात घट जाते हैं, ठीक है, तो आप यहीं बंद कर दीजिए। अदरवाइज अगर तीन इंच नहीं बनाया, मान लीजिए ढाई इंच या दो इंच में ही घट जाते हैं, तो आप के जैसे ही सात फंदे घट जाएं उसके बाद अपनी लेंथ पूरी करने के लिए, मतलब तीन इंच पूरा करने के लिए आप सीधा सीधा बुनते हुए जाएं। मतलब फंदे सात घटा चुके हैं तो आप अब नहीं घटाएंगे आगे, ठीक है, ऐसे ही बुनते जाएं बिना घटाए। जैसा इधर किया वैसा ही इधर करेंगे, ठीक है। और अगर मान लीजिए सात फंदे पूरे आ गए हैं घटाने में, ठीक है, तो आप इसको पूरा बंद कर दीजिए, फिर बंद कर दीजिए या बैक पार्ट के साथ सिलाइयों से अटैच कर दिए कर दीजिए, जो कि मैंने अपने चैनल पे बताया हुआ है किस तरह से अटैच किया जाता है, ठीक है। अब देखो, अब कुछ लोग कहेंगे कि अगर ऐसा है कि हमारी लेंथ पूरी हो गई तीन इंच, उसके बाद भी हमारे कुछ फंदे घट रहे हैं, तो ऐसा नहीं होता है, ठीक है। मैं भी कई स्वेटर बना चुकी हूँ, तो जितने भी फंदे होते हैं हमें उतने में ही घट जाते हैं। लेकिन फिर भी अगर आपके साथ ऐसा हो रहा है ना, तो आपने क्या करना है, जितने भी फंदे बचे हैं, लास्ट में आपकी हाइट जो लेंथ है तीन इंच हो गई, तो लास्ट की सीधी सिलाई पे आपके पास दो फंदे बच रहे हैं, तो आप दोनों फंदे एक साथ घटा दीजिए, ठीक है। या आपको ऐसा लग रहा है आपकी लेंथ पूरी जल्दी से होने वाली है, आपको फंदे ज़्यादा घटाने हैं, तो एक एक फंदे की जगह आप दो फंदे घटा दीजिए एक साथ। समझ गए ना कहने का मतलब क्या है? जैसा आपने इधर करना है सेम वैसा ही आपको इधर करना है। तो ये तो थी नेक की कटिंग फ्रंट की। अच्छा, बैक पार्ट की नेक की कटिंग कैसे करते हैं? अब देखिए, जैसे कि आप यहाँ तक बनाते हुए तीन दो एक की कटिंग कर दी। अब जो मैंने बताया था तीन इंच आपको बना के नेक की कटिंग करनी है, ये तो फ्रंट पार्ट की हो गई। लेकिन राउंड नेक जब हम बैक साइड से बनाएंगे तो आपको यहाँ से देखिए इस तरह से आप जब बनाते हुए आएंगे तो जस्ट यहाँ पर इतना बैक कट करते हैं, अगर करना चाहें तो। वैसे बच्चों के में जनरली जरूरत नहीं होती है। तो आपने क्या करना है कि अगर आपको ये टोटल लेंथ जो है छः इंच बनानी है, हम्म, तो आपको आ, पाँच, मतलब जस्ट जैसे ही आपका छः इंच बनने वाला है उससे चार सिलाई पहले छोड़ देंगे आप और ये नेक कट करेंगे। तो उसमें सारे फंदे एक साथ कट कर देंगे। अगर आपके पास जैसे तीस फंदे थे, ठीक है, तो तीस फंदे में से आपको करने अट्ठाईस फंदे एक साथ बंद। बाकी जैसे ही आप इधर बनाएंगे और इस साइड आएंगे तो दूसरे नंबर की जो सिलाई होगी आपके तीसरे नंबर की, एक फंदा उस पर कट कर देंगे, एक इस पर कट कर देंगे, ठीक है। तो ये हल्का सा इस तरह से ये आ जाएगा। ये इतना ही करना चाहिए जब भी बैक नेक बनाते हैं। तो चार सिलाई पहले बंद कर दो। आप किसी बड़े का बना रहे हो तो आप छह सिलाई पहले बंद कर दो, बस, ज़्यादा नहीं। तो ये तो थी बैक नेक की कटिंग। Armhole की कटिंग भी मैंने आपको बता दी। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको पसंद आया होगा आज का वीडियो। नहीं समझ में आया हो तो कमेंट करें या इंस्टा पे मुझसे कनेक्ट हो सकते हैं। इंस्टा हैंडल जो है मेरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ पे काफ़ी लोग मुझसे कनेक्ट होते हैं और काफ़ी लोग मुझसे बात भी करते हैं। मैं सबसे बात करती हूँ। आपकी कोई भी प्रॉब्लम है मुझे बताइएगा आप इंस्टा पे आके, ठीक है। तो I hope कि आपको पसंद आया हो। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। चैनल पे पहली बार आए हैं, पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल बटन प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय से सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, किसी नेक्स्ट पैटर्न या किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ। share कीजिएगा सभी के साथ। Thank you.